वहीं करनाल में एक महिला ने खुदकुशी कर ली बताया ये जा रहा है कि महिला के सस्रुआल वाले उसे दहेज के लिए परिशान किया करते थे क्या है पूरा मामला इस रिपोर्ट में देखे करनाल के गाउन नलीपार की रहने वाली अनू जिसके दो साल पहले ही शादी हुए थी घरवालों ने भी शादी में कोई कोर का सर नहीं जूड़े ये सोचकर कि बिटिया खुश रहेगी लेकिन किसी को क्या पता था कि तन नोचकर भी घरवाले बेटी के ससराल वालों के इक्षाओं को नहीं पूरा कर पाएंगे और उनकी फूल जैसी बेटी जो विदा तो तमाम सपने लेकर घर से हुई थी लेकिन उसी बेटी की लाश उसके ससराल से निकला गी घर से सुर्ख लाल साड़ी पहन कर जिस बेटी को विदा तो किया था लेकिन किसी ने भी न सोचा होगा कि जब बेटी की खबर आएगी तो वो सुर्ख सफेद कफन में एकटी होगी दरसल करनाल की गाउन नलीपार में दो साल पहली ही अनू की शादी हूँ थी लेकिन अनू के परिजनों ने आरोप लगाते हुए कहा कि अनू के साथ आए दिन दहेश को लेकर मार पीट की जाती थी उसे परिशान किया जाता था परिजनों ने तो ये तक कहा कि अनू को खाने के लिए ताने सुनने पड़ती थी है अन्न हमारी लडकी ती पदले हैं इसको महरे पिटाई से बने मच्बोर रहा हुए भावत मजबहूर है बहुत है वह visas प्रश्वाल वाले तंग भी करते हैं तो वहीं जब इस मामले की सूचना पुलिस को दी गई तो पुलिस ने भी मामले को गंभीरता से लेते हुए ससुराल पक्ष के तीन लोगों को किरफतार कर लिया पुलिस का कहना है कि इन सबसे पूस्ताज की जा रही है और अस मामले में जो भी दोशी होगा उसके खिलाफ सक्त कारवाई होगी बिटिया तो हमेशा हमेशा के लिए चली गए और अगर अपने पीछे कुछ विरासत में छोड़ गई तो लगभग 11 महिने का मासूल जो हमेशा अपने बाप, दादा, नाना नानी से बस यही सवाल पूछता रहेगा कि उसके सर से उसकी माह का साया किसने शेना जनता टीवी के लिए करनाल से कमल मिड़ा की रिपो